आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हाय, यहाँ पे क्वेश्चन में रखा है कि एक स्ट्रिंग के अंदर ट्रांसवर्स वेव सेटअप किया जा रहा है, ठीक है। नाउ स्ट्रिंग के थ्री मीटर के सेक्शन में, ठीक है, टोटल दो साइकिल दिख रहा है हम लोग को वेव का, ठीक है। सो यहाँ से लेके यहाँ तक का स्ट्रिंग का लेंथ है थ्री मीटर, ओके। इतने दूर में हम लोग को वेव का दो साइकिल दिख रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक एक कंप्लीट साइकिल एंड यहाँ से लेके यहाँ तक एक complete cycle, okay. So transverse wave का दो साइकिल दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। नाउ क्वेश्चन में बोल रहा है कि एक क्रेस्ट है जो कि 20 मीटर पर सेकंड की स्पीड से मूव कर रहा है, ओके। सो सपोज कर लेते हैं ये क्रेस्ट इधर की तरफ 20 मीटर पर सेकंड के स्पीड से मूव कर रहा है, ओके। सो इस इंफॉर्मेशन से हम लोग क्या क्या निकाल सकते हैं, देखो यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना होगा, 1.5 मीटर, ओके, एग्जैक्टली आधा, ओके। सो जो लैम्डा है इसका वैल्यू हो जाएगा 1.5 मीटर, ठीक है। एंड जो वेलोसिटी है, वेलोसिटी ऑफ द वेव, इसका वैल्यू हो जाएगा 20 मीटर पर सेकेंड, ओके। क्रिस्ट इधर मूव कर रहा है यानी कि वेव की वेलोसिटी इतना है, ठीक है। इस गिवन डाटा से हम लोग दो इन्फॉर्मेशन निकाल लिए, ठीक है। अब देखते हैं आगे क्या पूछा है। क्वेश्चन में पूछा है what is the shortest horizontal distance from a crest to a point of zero acceleration, ठीक है। हम लोग को इस स्ट्रिंग में ऐसा पॉइंट ढूंढना है जिसका एक्सेलरेशन जीरो हो, ठीक है। सो देखो ये जो स्ट्रिंग के पार्टिकल्स होते हैं, ओके, ये ऐसा जंप कर रहे होते हैं, ओके, एंड ये होता है इनका मीन पोजीशन, ये होता है इनका नेगेटिव एक्सट्रीम पोजीशन एंड ये होता है इनका पॉजिटिव एक्सट्रीम पोजीशन, ओके। अगर इस पार्टिकल को एनालाइज करें, ठीक है, सो अभी ये यहाँ पे है, धीरे धीरे ये यहाँ पे जाएगा, अगेन ये ऊपर जाएगा, अगेन ये नीचे आएगा, ठीक है। तो ये पार्टिकल यहीं पे ऊपर नीचे करके एसएचएम परफॉर्म करेगा, ठीक है। सो देखो अगर कोई भी बॉडी एसएचएम परफॉर्म कर रहा है, ठीक है, तो उसका एक्सेलरेशन क्या होता है, वो होता है माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स, ठीक है। अब एक्सेलरेशन का वैल्यू जीरो कब होता है, जब एक्स का वैल्यू जीरो हो, ओके। यानी कि अगर पार्टिकल अपने मीन पोजीशन पे है, ठीक है, तो उस पोजीशन पे एक्सेलरेशन का वैल्यू जीरो होता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ये है मीन पोजीशन, ठीक है। सो इस पॉइंट पे स्ट्रिंग का जो पार्टिकल है, ठीक है, उसका एक्सेलरेशन जीरो है, ओके। नाउ हम लोग को क्वेश्चन बोला है कि हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस निकालना है क्रिस्ट और इस पॉइंट के बीच में, ठीक है। सो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस क्या होगा, तो देखो यहाँ से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। सो इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच का हम लोग को डिस्टेंस निकालना है, ठीक है। सो यहाँ से हम लोग क्लियरली देख सकते हैं कि यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, लैम्डा बाई टू के बराबर, ठीक है। सो यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना होगा, लैम्डा बाई फोर के बराबर, ठीक है। सो जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है वो है लैम्डा बाई फोर के बराबर, ठीक है। सो जो डिस्टेंस है, रिक्वायर्ड डिस्टेंस, उसको हम लोग डी से रिप्रेजेंट करें, ठीक है। So this d is equals to lambda by four, this is equals to lambda की वैल्यू है one point five divided by four, this is equals to zero point three eight metre, ठीक है। सो अगर ऑप्शन से मैच करें तो करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का option number one. I hope you get it. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।